हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। आज बनाते हैं मटर आलू की कुरकुरी खस्ता पूड़ियाँ। मटर आलू की खस्ता पूड़ी बनाने के लिए लेते हैं मटर, दो तीन उबले हुए आलू, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, दो कप गेहूँ का आटा और एक कप या एक कटोरी बेसन। सबसे पहले कढ़ाई में तेल डाल के गरम करेंगे और इसमें मटर को पकाएँगे। मटर डालते हैं। अदरक और लहसुन खुद को सेफ़ रखते हुए करेंगे क्योंकि मटर जंप लगाते हैं। अब इसमें ऐड करते हैं हरी मिर्च और ऐड करते हैं मसाले, नमक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। और कम से कम पाँच सात मिनट इसको भूनते हैं। मटर को पकाना नहीं है, बस हल्का सा फ्राई करना है, बस थोड़े से कच्चापन नहीं रहे। अब इसमें ऐड करते हैं थोड़ी सी हींग। और अब इसको बंद कर देते हैं, गैस की फ्लेम को ठंडा होने देते हैं। मटर ठंडे हो चुके हैं, अब इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लेते हैं। मटर को अच्छे से पीस लिया है। अब इसमें तीन जो उबले हुए आलू लिए थे वो अच्छे से मैश करके डाल देते हैं। इसमें डालते हैं एक चम्मच अजवाइन और ऐड करते हैं एक कटोरी बेसन, दो कटोरी आटा और इसको आटे को मिक्स कर लेते हैं मटर के इसमें और अच्छे से आटा लगा लेते हैं। मटर और आलू का आटा लग के तैयार है। अब बनाते हैं खस्ता पूड़ियाँ मटर की। फ्राई करते हैं इसे।
बहुत अच्छी सिकाई हो रही है और एकदम कुरकुरी पूड़ियाँ बनके तैयार हैं। मटर आलू की खस्ता पूड़ियाँ बनकर तैयार हैं। बिल्कुल कुरकुरी पूड़ियाँ हैं और एकदम सॉफ्ट। देख सकते हैं। इसको सर्व करेंगे हरी मिर्च, नींबू का अचार या फिर हरे धनिए की चटनी के साथ। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार। मटर और आलू की कुरकुरी खस्ता पूड़ियाँ।